तो कहाने शिरू होती है एक बिलकुल ही सुंसान पड़े हुए डैमेंशन में जहाँ पर कोई भी उनिवर्स एक्सिस्ट नहीं करता था लेकिन वहाँ पर एक शिप आती है जिस शिप का नम है कॉंट में लिया अब इस शिप के अंदर फाइफ्थ डैमेंशनल बींग्स थे जिने कहा जाता है कॉंट में लिया तो वो इस universe को destroy भी कर सकते हैं, इसकी मदद से अनायर लार्क, जी हाँ, ये छोटी सी दिखने वाली चीज, जो कि इतनी खतरना अख नहीं दिखती, लेकिन ये एक universe को destroy भी कर सकती है, और एक universe को create भी कर सकती है, तो as always जैसे ये जो है contumelia universes बनाते घूमते रहते हैं, ये destroy करते गुमते रहते हैं, तो वो इस dimension में भी आये थे universe को बनाने, contumelius की ship पर एक चीज टेलिपोर्ट करके आती है, और वो था एक chronosapien, chronosapien एक species है alien की, जिसके बस time powers है, और इस chronosapien का नाम था meltrant, मतलब जो meltrant था, वो time में उस time पर आया था, जब universe की creation नहीं हुई थी, तो meltrant यहाँ पर आया था, एक अनायर लार्क के साथ, जो कि उसने कस्टमाइज करके बनाया था, उसके हिसाब से, और वो big bang करना चाहता था, अब big bang के बारे में तो तुमें पता ही होगा, तो meltrant ने अबना big bang स्टार्ट करा, लेकिन ben ने अपने सारे aliens की powers से, उस big bang को reverse करके, उल्टा malware पे ही उसको फैक डाना, और malware के टुकडे टुकडे होगे और वो time loops में फस गया, और वो बार बार ये चीज को दोहराता रहेगा, यानि कि वो बार बार big bang करने की कोशिश करेगा, और बार बार मरता रहेगा, यानि कि ben ने उसको एक time loop में पसा दिया, और फिर ben औ आखों से अपने यूनिवर्स को बनते हुए देखा, तो ऐसे स्टार्ट हुआ हमारा prime यूनिवर्स slime beyonds जो कि यूनिवर्स में घूमते है, DNA को collect करते हैं, mix करते हैं और कुछ species को भी बनाते हैं, यानि कि अपकी जो जादते species हैं, benten universe की, वो इन्होंने ही बनाई है और benten om universe के लास्ट एपिसोड में जैसा कि बोला था, कि इनके बगार universe अधूरा है, अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं, कुछ हजार साल बाद, एक छोड़े से planet पे एक जीव का जन्म हुआ, जिसका नाम था asmat, जो कि काफी सारी galaxies में सबसे जादा genius being बना, asmat को inventions करने में बहुत मज़ा आता था और वो बहुत सारे inventions करता था, asmat की girlfriend भी थी जिसका नाम था zenith, जो के उसके साथ inventions करने में मदद करती थी, एक दिन asmat ने asmat की एक बहुत ही जादा शक्तिशाली तलवार बना डाय ली, zenith ने asmat को बोला कि ये तलवार बहुत जादा खतरनाक है, तु लेकिन वो उसकी पावर को सम्हाल नहीं सका और पूरा का पूरा प्लैनेट डेस्ट्रोय हो गया, तो तुम इस समझ सकते हो के asmat की पावर कितनी जादा है, asmat ने खुद को blame किया इस सीज के लिए, कि उसकी वज़ा से ही ये पूरा का पूरा प्लैनेट तबाह हुआ है, asmat ascanil वासली और चला किया, अब एर 11-13 में asmat अर्थ पे आया और अरत की हालत बहुत बुरी थी, यहाँ पे एक warrior sir George, एक other dimensional creature, डाइगन से लड़ रहा था, जिसके साथ उसके चेले लकूब रास थे, अब यहाँ पर sir George, बहुती जादा कमजोर पढ़ गया था, डाइगन के आ बातों में पकड़ा, मालों उसके अंदर इतनी ताकत आगी कि उसने एक जटके के अंदर डाइगन के हार्ट को उसके जिसम से अलग कर दिया, डाइगन का हार्ट उसकी power का source था, तो sir George ने डाइगन को magic spell की मदद से other dimension में seal कर दिया, और उसके हार्ट को ascaline समेथ कहीं और ये करके वो वहाँ से चले गए, बिना कुछ कहे, आजमक में यहाँ से चला गया और वो एक zenon planet पे गया, वहाँ पर जाके उसने एक ऐसा device बनाने का सोचा, जो के लडाई को represent ना करे, पीस को represent करे, तो उसने इसी चाह में Omnitrix की creation स्टार्ट की, वो भी ये सोचते हुए कि शायद zenith Omnitrix को देख के वापस आ चाहे, लेकिन हम सबको पता है, ऐसा कभी भी नहीं हुआ, Omnitrix एक ऐसा device है, जो के अपने user को अधन घिनत alien species में transform कर सकता है, अब चलो थोड़ा सा और आगे चलते हैं, तो 1770 में George Washington जा रहे थे कुछ investigate करने, और वो एक secret organization के अंदर काम कर रहे थे, जो के अर्थ पे हुई अजीबो गरीब rumors के बार में investigate करते थे, यहाँ पे time hole में से melt मैल्ट्रेंट निकलता है, और यह वो time था जब Ben और मैल्ट्रेंट time field में लड़ रहे थे, और Ben ने मैल्ट्रेंट की ship पे हमला करके उसे खराब कर दिया था, अब मैल्ट्रेंट विल्गेक्स को यहाँ पे बुलाता है, और यंग विल्गेक्स इस time पे लोगों की मदद करता गूमता था space में, लेकिन बदले में उसे कुछ भारी मुनाफ़ा ले जाता था, और अब जब विल्गेक्स ने मैल्ट्रेंट की spaceship को repair कर दिया, तो मैल्ट्रेंट ने बदले में उसे दिया decronal sapient time bomb, और तुम्हें पता यह इस bomb ने आगे जा कि क्या किया था, अगर नहीं प जासे ही विल्गेक्स, Omnitrix के पीछे पढ़ा था, उसने research करनी स्टार्ट कर दी, अब भले विल्गेक्स यहां से भाग लेकिन वशिंग्टर ने अपनी कुलहारी से attack किया विल्गेक्स की spaceship पे और उसका एक पार्ट निकल के गिर गया जमीन पे, और यह सबसे पहला alien activity record किय अर्थ पे सच्ची में, और अब वशिंग्टन भी आगज से चला जाता है और बैन भी, अब यह जो organization जिसमें George Washington काम कर रहे थे, यही आगे evolve होती होती, plumbers बन गई और इन्होंने headquarters बनाए अपने इस जगाँ पर, 1952 में एक unknown scientist जिसका किसी को नाम नहीं पता था आज तक, time travel का एक experiment कर रहा था, जिससे वो time travel कर सके, लेकिन इस experiment में कुछ गरबर हो जाती है, जो कि उनको अंदर की तरफ को कीच लेती है, और फिर सब को लगा कि यह दोनों scientist मर चुके है, 1962 में 10 साल बाद, Max Tennyson जो के military का एक air force pilot था, उसने एक energy being को बचाया, जिसका नाम था Vidona, जिस और यहाँ पर एक plumber, magister elaborate आया, जिसने Max Tennyson को offer की के, तुम plumbers को join कर लो, और हाँ, Max Tennyson ने plumbers को join भी किया, आगे जाके बहुत ही बड़े-बड़े कारणामी किये, काफी सारे अपने partners के साथ, लेकिन उनमें इसे एक जो उसका सबसे close partner था, जिसका नाम था Devin Levin, जो के एक osmos यह नहीं था, और वो किसी भी तरह की material को absorb कर सकता था, और उसे उसकी powers use करनी नहीं आती थी, उसने गलती से अपना पूरा का पूरा घर उड़ा दिया, और उसे घर से निकाल दिया गया, अब 2006 में Asman ने prototype Omnitrix को complete कर लिया, और अपनी एक assistant Xylene को Omnitrix दे दिया, उसे बोला क स्पेशिप में fight होती है, लेकिन विलकेक्स अपनी laser beam उसे शूट करता है, जिसकी वज़ा से Xylene की स्पेशिप crash हो जाती है, लेकिन वो विलकेक्स पे भी बहुत गंदा effect करती है, वो काफी जादा injured हो जाता है, और वो अपनी ही capsule में अराम करने लग जाता है, जब तक वो प ट्रिप पे 10 साल का Gwen Tennyson और 10 साल की Gwen Tennyson, तो बस अभी के लिए इतना ही भाई, मैं आगे ने तुम्हें बता रहा स्टोडी, तो इस वीडियो को बनाने में इतनी मैनत लगी है कि तुम सोच नहीं सकते हो यार, पूरा हफता लगया इस credit करने में, तो प्लीज एक लाइक कर दो चैनल पे नहीं हो, तो सब्सक्राइब करके bell icon all पे साइट करो, ताकि तुम पार्ट टू भी देख सको, पार्ट टू जल्दी आने कि मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जल्दी से जल्दी आए, लेकिन हाँ टाइम तो लगेगा रहे बाबा, तो प्लीज सब्सक्राइब करक तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो मेरा चैनल भी चेक आउट कर सको, तो गया भाई, बहुत मैनत लगी इस वीडियो को बनाने में, प्लीज, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब सब करो, बाई